इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Avalife Diabefit Veg Capsule ये करेला, गुड़मार और नीम के साथ तैयार किया गया एक आहार पूरक है जो मधुमेह का प्रबंधन और नियंत्रण कर सकता है। ये प्राकृतिक तत्व शरीर में बढ़े हुए रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। ये स्वस्थ नसों और रक्त वाहिकाओं का समर्थन करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह एक आहार पूरक है जो मधुमेह को प्रबंधित और नियंत्रित कर सकता है। दो, ये प्राकृतिक तत्व शरीर में बढ़े हुए रक्त शर्करा के स्तर को बनाए रखने में मदद करते हैं। तीन, यह इंसुलिन गतिविधि और संवेदनशीलता को बढ़ाने में मदद कर सकता है। चार, यह अग्न्याशय के कार्यों को बढ़ाने में मदद करता है और अग्न्याशय में बीटा कोशिकाओं के उत्पादन को बढ़ावा देता है। पाँच, करेला टाइप आई और टाइप दो मधुमेह दोनों में रक्त शर्करा के स्तर को कम करता है। छः, ये बार बार पेशाब आने को नियंत्रित करने और कमजोरी और थकान को कम करने में मदद करता है। सात, नीम में फ्लेवोनोइड्स, ट्राइटरपेनोइड्स, एंटीवायरल यौगिक और ग्लाइकोसाइड्स होते हैं जो रक्त शर्करा के स्तर को प्रबंधित करने में मदद कर सकते हैं। आठ, गुड़मार एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होता है जो शुगर क्रेविंग से लड़ने और उच्च रक्त शर्करा के स्तर को कम करने में मदद करता है। नौ, इसमें जिम्नेमिक एसिड होता है जो इसके हाइपोग्लाइसेमिक प्रभाव को बढ़ाने और मधुमेह से संबंधित जटिलताओं को कम करने में मदद कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।